Hello friends, PB Shelley के बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल से। PB Shelley romantic age के सेकेंड जनरेशन के ग्रेट पोइट हैं। 1792 में बर्थ हुआ और 1820 सेकेंड को इनकी डेथ हो जाती है। ओके, विलियम गॉडविन के इनके सन इन लॉ थे और मैरी शेले जो मैरी शेले के हस्बैंड थे, और विलियम गॉडविन भी बहुत फेमस फिलोसफर हैं और मैरी शेले भी बहुत अच्छी फिलोसफर और इन्हों ये फेमिनिस्ट राइटर भी रही हैं। और इनका जो फादर था, फादर थे PB Shelley के, उनका नेम है Timothy Shelley. Then in 1802 he entered the Cirencester House Academy. 1802 में अगर देखें तो ये यानी कि थोड़ी सी ही एज हुई थी इनकी, सारे ये दस को साल के थे। तो ये सायरन हाउस एकेडमी में एंटर होते हैं। 1804 में ये एटन कॉलेज में जाते हैं और वहाँ से इनको निक नेम मिलता है मैड शेले का। तो मैड शेले ये शेले को बोला गया है और इनका पर्सी बाइस बाइसे शेले इनका फुल नेम है। Okay, then he acquired the nick name Mad Shelley. और 1810 में यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफोर्ड में ये गए। इनका गॉथिक नोवेल है ज़ैस्ट्रोजी जो 1810 में आता है, और posthumous fragment of a Margaret Nicholas ये भी आ, इनका वर्क है, फ्रेगमेंट है। और थॉमस जेफरसन हॉग जो इनके फ्रेंड थे ऑक्सफोर्ड में ही थे, और शेले दोनों ने मिलकर एक पैम्फलेट छपवाया था, पब्लिश करवाया था विदाउट एनी नेम। उसका कोई नेम नहीं था, वो पैम्फलेट का नेम था the necessity of atheism. Atheism मतलब क्या होता है? नास्तिकता, जो 1811 में करवाया था और जिसकी वजह से इनको बैनिश्ड कर दिया गया था कॉलेज से। ठीक है, तो ये ऐसे क्वेश्चन बन सकता है कौन से वर्क के लिए शैले को बैनिश्ड कर दिया गया था, वो था the necessity of atheism. Then Harriet Westbrook ये एक गर्ल थी जिसके साथ शैले भाग जाते हैं और मैरिज कर लेते हैं। एलिसा वेस्ट ब्रोक है, ये सिस्टर है इनकी, सिस्टर ऑफ हैरियट, जो ये सिस्टर है जो हैरियट की सिस्टर है। ठीक है, ओके। Then Elizabeth Hutchinson जो ये जो अनमैरिड थी, ये स्कूल टीचर थी, ये सिस्टर ऑफ my soul, इनको इन्होंने के लिए इन्होंने शैले ने एलिजाबेथन हचिनसन को बोला है sister of my soul and my second self. Okay, then Queen Mab 1813 में ये एक यूटोपियन एलेगोरिकल वर्क है जो फर्स्ट लार्ज वर्क माना जाता है और ये 1813 में इनका वर्क आता है। इन लेक डिस्ट्रिक्ट, लेक डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं तो ये उन इनकी मुलाकात होती है रॉबर्ट साउदी से, और ये रॉबर्ट साउदी से इनको पता चलता है विलियम गॉडविन के बारे में। ठीक है, तो विलियम गॉडविन की थ्री डॉटर्स थी, फैनी, क्लेयर एंड मैरी, और मैरी मैरी जो है, जो विलियम गॉडविन की फर्स्ट वाइफ थी मैरी वोल्सेनक्राफ्ट, उसकी डॉटर थी। और जो मैरी वुल्सन क्राफ्ट है उनका जो वर्क है वो भी मैं बता देती हूँ, Vindication of the Rights of Women, ये उनका फेमस वर्क है। और इसी, इन्हीं से जो शा-, शादी करते हैं, मैरी के साथ शादी करते हैं जो विलियम गॉडविन की, अ, बेटी होती है, और विलियम गॉडविन और मैरी वुल्सन, वुल्स्टनक्राफ्ट की बेटी होती है मैरी, इनसे ये शादी करती है फ्यूचर में। इन 1814 वो अपनी जो हैरियट होती है, इन, अपनी इनकी जो वाइफ होती है हैरियट, ठीक है, उनसे इन ये वो क्या करते हैं, उनको छोड़ देते हैं जिनसे इन्होंने शादी की थी हैरियट, ठीक है। ये जो इसकी सिस्टर थी उसकी फ्रेंड थी एलिजा वेस्ट ब्रोक है, जो उसकी फ्रेंड थी ये, अ, अ, एलिजा वेस्टब्रुक तो पीवी शैले की सिस्टर थी और सिस्टर की फ्रेंड थी हैरियट। ओके, ये बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है आपने। आगे आ जाता है she wrote, uh, in 1814 he left Harriet, Harriet को छोड़ देते हैं और वो चाहे वो प्रेग्नेंट होती फिर भी वो छोड़ देती हैं और मैरी से भाग कर शादी कर लेती हैं, स्विट्ज़रलैंड में चले जाती हैं और उनके साथ मैरी के साथ उसकी जो सिस्टर है क्लियर वो भी होती है क्लियर, ठीक है। Then इनकी पोइम है एलेस्टर, एलेस्टर जो पोइम है और इनका फुल टाइटल है और the spirit of the solitude 1814 में आता है। 1816 में second, uh, trip to Switzerland. Then Claire introduce, जो क्लियर है वही लॉर्ड बायरन से शैले को इंट्रोड्यूस करती है। क्लियर कौन है? ये मैरी शैले की सिस्टर है, यानी कि इनकी साली जी हैं। ओके, डॉन जुआन, डॉन जुआन क्या है जी? ये वर्क है जो बायरन ने लिखा था। ओके, then Harriet जो वेस्ट, अ, वेस्ट ब्रुक है जो, अ, ड्रॉनिंग से यानी कि डूबने की वजह से मर गए थे वो, और वो क्या है जी अपना ली हंट से भी मिलते हैं और जॉन कीट्स से भी मिलते हैं 1818 में इटली में। Then आता है, अ, पोस्टमस अनबा-, अ, Prometheus Unbound and the Cenci, ये दो ट्रेजेडी हैं। अ, ये सेंसी the tragedy है और ये वर्स ड्रामा है प्रोमेथस अनबाउंड, ये बहुत फेमस वर्क है। जॉन के कीट बीमार हो जाते हैं 1820 में और एलजी भी लिखते हैं ये उनकी डेथ के ऊपर, पीबी शैले एडोनसिस कीट्स के लिए उनकी डेथ पे लिखते हैं। ओके, then navy officer होते हैं एक एडवर्ड इलैकर विलियम और उनकी वाइफ होती है जेन विलियम, उनकी तरफ भी ये अट्रैक्ट हो जाते हैं पीबी शैले। ओके, तो ये देखो ये इनका स्वभाव थोड़ा सा ऐसा ही था, ये पहले इन्होंने किसी और से शादी की और शादीशुदा होने के बावजूद भी ये मैरी शैले को भगा कर लेकर जाते, ले जाते हैं और उसके बाद जेन विलियम से भी ये अट्रैक्शन हो जाती है इनको। शैले रोड बहुत, शैले ने बहुत सारी जो अपनी पोइम्स हैं वो जेन विलियम्स को आ, मतलब एड्रेस किया है। Okay Shelley wants to start a channel with a Leigh Hunt. Leigh Hunt के साथ ये मिले थे ना, उनके साथ ये एक चैनल शुरू करना चाहते थे जिसका नाम था द लिबरल, मगर वो इतना सक्सेसफुल नहीं रहा। और 1822 में इनकी डेथ हो जाती है ड्रॉनिंग की वजह से। ड्रॉनिंग मतलब डूबने की वजह से ये शिप में जा रहे होते हैं कहीं पे और वहाँ पे इनकी डेथ हो जाती है। हेनरी डेविड थोरोज जो जो इनका वर्क है, थोरो का वर्क है सिविल डिसओबीडियंस, ये इन्होंने शैले के वो आइडिया से ही इन्फ्लुएंस होकर लिखा है। लियो टॉलस्टॉय होते, टॉलस्टॉय, महात्मा गांधी के जो पैसिव रेजिस्टेंस है वो सारे शैले के ऊपर से ही, मतलब ये in very simple language we can say जो लियो टॉलस्टॉय और महात्मा गांधी जी भी शैले के वर्क से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड थे। और मैथ्यू आर्नल्ड ने भी जो शैले है उनके लिए बोला है beautiful and ineffectual angel. Okay, Robert Browning ने पोइम पॉलिन है जो 1833 में आती है, ये इसमें उन्होंने ट्रिब्यूट दी है शैले को। This is all about PB Shelley, जितना भी था मेरे पास मैं आपके साथ शेयरिंग की है।